हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। देखिए, हमने गुजरात के फार्मासिस्ट एग्ज़ाम के लिए जो है MCQ सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है। ओके, और ये जो MCQ हैं आपके गुजरात के साथ साथ सभी फार्मा एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। जीपैट नाइपर drug inspector और स्टेट फार्मासिस्ट एग्ज़ाम है, किसी भी स्टेट का आपका फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है तो ये MCQs आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपका असम का drug inspector का भी एग्ज़ाम है, गुजरात का जूनियर फार्मासिस्ट का है, या फिर डिफरेंट डिफरेंट आपके फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, तो ये MCQs काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है आपका, which of the following is not a bulk purgative. कौन सा है जो बल्क परगेटिव नहीं है? देखिए इसबगोल दिया है ऑप्शंस में, मिथाइल सेलुलोज, अगार या मैग्नीशियम सल्फेट। देखिए बल्क परगेटिव जो होते हैं उसमें आपके आते हैं जैसे इसबगोल आता है, मिथाइल सेलुलोज आ जाएगा, अगार आ जाएगा। बट जो मैग्नीशियम सल्फेट जो है ये किस में आता है? ऑस्मोटिक परगेटिव्स में आता है। मैग्नीशियम सल्फेट है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, सोडियम सल्फेट होता है, सोडियम फॉस्फेट है और रोचेले सोल्ट होता है, सोडियम पोटाशियम टार्ट्रेट होता है, लैक्टुलोज होता है। ओके, ये सारे जो होते हैं आपके ऑस्मोटिक परगेटिव्स में आते हैं। आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। आप लोगों ने, मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था, बिल्कुल सही आपने आंसर दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following diuretic has an aldosterone antagonist properties. देखिए कौन सा डायूरेटिक है जो क्या है एल्डोस्टेरोन का एंटागनिस्ट है। देखिए ऑप्शन में ब्यूमेटेनाइड दिया है, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड, स्पाइरोनोलैक्टोन, फ्यूरोसिमाइड। देखिए ब्यूमेटेनाइड है, फ्यूरोसिमाइड है, ये आपके हाई सीलिंग डायूरेटिक्स में आते हैं जिनको लूप डायूरेटिक्स भी बोलते हैं। ओके, लूप डायूरेटिक्स में आपका ब्यूमेटेनाइड आ जाएगा और फ्यूरोसिमाइड, टोरासिमाइड, इथक्राइनिक एसिड ये आते हैं। हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड से थायजाइड डायूरेटिक्स में आता है। स्पाइरोनोलैक्टोन जो होता है पोटाशियम स्पैरिंग डायूरेटिक में आता है, पोटाशियम स्पैरिंग डायूरेटिक में आपका आता है स्पाइरोनोलैक्टोन होता है। स्पाइरोनोलैक्टोन स्टीरोइडल होता है। ओके, एल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट होता है। आपसे क्वेश्चन में यही पूछा है कौन सा डायूरेटिक है जो एल्डोस्टेरोन का एंटागनिस्ट की प्रॉपर्टी रखता है, वो आपका होता है स्पाइरोनोलैक्टोन। आंसर हमारा हो जाएगा स्पाइरोनोलैक्टोन। स्पाइरोनोलैक्टोन का एक मेटाबोलाइट होता है कैंड्रीनोन। कई बार इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ध्यान रखना क्या नाम है, कैंड्रीनोन होता है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है मार्केटिंग फंक्शन इंक्लूड। देखिए बाइंग, ट्रांसपोर्टेशन, फाइनेंसिंग या ऑल। मार्केटिंग फंक्शंस में आपका बाइंग आता है, ट्रांसपोर्टेशन और फाइनेंसिंग तीनों आते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है of the following local anaesthetic which one is amide type, cocaine, benzocaine, xylocaine, orthocaine. देखिए कौन सा लोकल एनेस्थेटिक है जो अमाइड टाइप है। देखिए लोकल एनेस्थेटिक्स जो होते हैं एक तो एस्टर टाइप होते हैं जो एस्टर लिंकेज जिनमें होता है, एस्टर लिंक लोकल एनेस्थेटिक्स आप लोग बोलते हैं, एक जिनमें अमाइड लिंकेज होता है, अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक्स जिनको बोलते हैं। ओके, तो इसका आप लोग एक ये भी याद रखते हैं जिसमें दो आई होंगे वो तो अमाइड में आएगा और जिसमें एक आई होगा वो एस्टर में आएगा, है ना। ये ट्रिक आप लोगों को पता होगी, वैसे हम बहुत जगह पढ़ते हैं, ठीक है। अभी लेकिन आपके ऑप्शन देखिए कोकेन दिया है, बेंजोकेन दिया है, जाइलोकेन दिया, ऑर्थोकेन, सब में ही एक आई है। तो अमाइड, जो अमाइड वाले में तो दो आई हम लोग पढ़ते हैं। तो देखिए अभी इसमें जो ऑप्शन में आपको जाइलोकेन दिया है, जाइलोकेन को लीडोकेन भी बोलते हैं, लीडोकेन, लिग्नोकेन, ठीक है। तो इसमें दो आई है ना, तो ये आपका होता है amide type local anaesthetic. Option जो है आपका थ्री राइट हो जाएगा। क्वेश्चन इस टाइप से घुमा फिरा के आ जाते हैं। ओके, आंसर आपका हो गया जाइलोकेन। बाकी कोकेन, बेंजोकेन, ऑर्थोकेन ये आपके एस्टर टाइप लोकल एनेस्थेटिक्स में आते हैं। ओके, ध्यान रहेगा ना। अब देखिए इसके एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिए हैं। एस्टर लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक्स में कोकेन आ जाएगा, procaine, chlorprocaine, tetracaine, benzocaine. Amide linked में आपका लीडोकेन, बुपिवाकेन, डाइब्यूकेन, प्राइलोकेन, रोपिवाकेन, ठीक है। ये आपके अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक्स में आते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है आप लोगों को। नेक्स्ट है ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंथेलमेंटिक इज. देखिए मेबेंडाजोल, मैथिमाजोल, मेट्रोनिडाजोल, मोक्सीफ्लोक्सासिन। देखिए सारे ही सिमिलर सिमिलर से देखने में लग रहे हैं। देखिए आपसे पूछा है एंथेलमेंटिक पूछा है, इसमें एंथेलमेंटिक में आपका मेबेंडाजोल दिया है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। मेबेंडाजोल है, एल्बेंडाजोल है, थाइबेंडाजोल है, ये आपके एंथेलमेंटिक्स ड्रग होती हैं। देखिए मैथिमाजोल जो है, मैथिमाजोल, कार्बिमाजोल, प्रोपाइल थायोयूरासिल, ये आपकी एंटी थायराइड ड्रग होती है। क्या होती है? एंटी थायराइड ड्रग्स में आती हैं। मैथिमाजोल याद रखना है आपने। मेट्रोनिडाजोल, टीनिडाजोल, सेक्निडाजोल, ओर्निडाजोल, सेट्रानिडाजोल, ये सब आपके नाइट्रोइमिडाजोल्स होते हैं जो एंटी अमीबिक ड्रग्स होती हैं। ओके, मेट्रोनिडाजोल क्या होगी? एंटी अमीबिक में आ गई। मोक्सीफ्लोक्सासिन क्या होती है? मोक्सीफ्लोक्सासिन, ओफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन, स्पारफ्लोक्सासिन, गैटीफ्लोक्सासिन, सारे जो फ्लोक्सासिन जिनके पीछे लगा है सारे क्या होते हैं? फ्लोरोक्विनोलोन्स में आते हैं। ओके, ये क्या है? फ्लोरोक्विनोलोन्स में आते हैं। तो मोक्सीफ्लोक्सासिन आपका फ्लोरोक्विनोलोन्स हो गया। अभी आपका आंसर हो गया एंथेलमेंटिक में मेबेंडाजोल, बिल्कुल सही आंसर हो गया। ओके, आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। Next aminoglycoside antibiotics are associated with. देखिए अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स के ऊपर क्वेश्चन है। देखिए ऑटोटॉक्सिटी, नेफ्रोटॉक्सिटी, न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज या ऑल। देखिए अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स जो होता है वो टॉक्सिटी कोज करती हैं। देखिए ये ऑटोटॉक्सिक होती है, नेफ्रोटॉक्सिक होती है, न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज कोज करती हैं। आंसर आपका डी हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, सारे के सारे टॉक्सिटी है या अमीनोग्लाइकोसाइड्स एंटीबायोटिक कोज करती हैं। ओके, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है which of the following is an anti fungal antibiotic. Anti fungal antibiotic में आपने कौन सी पढ़ी थी, जो आप एंटी फंगल ड्रग का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं उसमें आपका पहला क्लास आता है एंटीबायोटिक्स, उसमें आपकी एक तो पॉलीइन एंटीबायोटिक आती है जिसमें आप एम्फोटेरिसिन बी, निस्टैटिन, हामायोसिन, नाइटामायोसिन जिसको पाइमेरिसिन भी बोलते हैं, पढ़ते हैं। एक आपका आता है हेट्रोसाइक्लिक बेंजोफ्यूरान जिसमें आपका ग्रीसियोफल्विन आता है। ओके, आपका तो इसी पे क्वेश्चन है, एंटी फंगल एंटीबायोटिक आपसे पूछा, इन, इन सब में से आप देख लीजिए कौन सा दिया है ऑप्शन में। देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन दिया है, स्ट्रेप्टोमाइसिन आपको पता है एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है, स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन, कैनामाइसिन, ये सब। साइक्लोसीरिन किस में आती है, साइक्लोसीरिन आपकी जो आप एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग पढ़ते हैं, जो second line anti tubercular drug आती है उसमें आपका साइको साइक्लोसीरिन आता है। ग्रीसियोफल्विन हमने देख लिया, हेट्रोसाइक्लिक बेंजोफ्यूरान में आपका ग्रीसियोफल्विन आता है। आंसर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, ग्रीसियोफल्विन जो है एंटी फंगल एंटीबायोटिक हो जाएगी। बाकी ऑप्शन में इरिथ्रोमाइसिन दिया, इरिथ्रोमाइसिन आपकी मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। Okay, erythromycin, clarithromycin, roxithromycin, spiramycin, azithromycin, ये सब आती है। ओके, आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी ग्रीसियोफल्विन क्या है, एंटी फंगल एंटीबायोटिक होता है। नेक्स्ट है प्लेटलेट एग्रीगेशन इनहिबिटर is, मतलब इनमें से कौन सी जो एंटी प्लेटलेट ड्रग है। देखिए एस्पिरिन, क्लोपिडोग्रिल, टिक्लोपिडिन या ऑल। देखिए तीनों ही एग्जांपल्स जो है एंटी प्लेटलेट ड्रग के दिए हुए हैं। आंसर सिंपल आपने ऑप्शन डी टिक करना है। ओके, बाकी और भी देख लीजिए एंटी प्लेटलेट ड्रग, देखिए हमारे ऑप्शंस में दे देता एस्पिरिन, क्लोपिडोग्रिल, टिक्लोपिडिन तो हमने देख लिया, डाईपैरिडामोल भी होता है, एक GP second B third A antagonist होते हैं। ये क्वेश्चन अलग से कई बार पूछ लेते हैं, GP second B third A antagonist में कौन सी ड्रग आती है। तीनों ड्रग के आप आपने नाम याद करने हैं, एब्सिक्सीमैब, एप्टीफिबाटाइड, टीरोफिबैन। ये क्या है, glyco GP second B third A antagonist होती है। कौन कौन सी, एब्सिक्सीमैब, एप्टीफिबाटाइड और टीरोफिबैन। ओके, हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, organ of Corti is a part of inner ear, middle ear, external ear, nasal chamber. ठीक है, देखो ऑर्गन ऑफ कोटाई जो है एक ईयर का ही पार्ट होता है। ठीक है, तो नेजल चैम्बर तो आप लोग ऑप्शन ही काट देंगे। ये आपका होता है इनर ईयर का पार्ट होता है, ऑप्शन वन आपका राइट हो जाएगा। इनर ईयर का जो पार्ट होता है वो होता है ऑर्गन ऑफ कोटाई होता है। ठीक है, और एक आपके ईयर ओसिकल्स होते हैं जो मैलियस इनका स्टेपिस आप लोग पढ़ते हैं, स्टेपिस स्मॉलेस्ट बोन होती है। ठीक है, तो जो आपके ईयर ओसिकल्स होते हैं ये आपके मिडल ईयर में प्रेजेंट होते हैं। कई बार क्वेश्चन आता है कहाँ प्रेजेंट होता है, ध्यान रखना आपको मिडल ईयर में ईयर ओसिकल्स जो ईयर की बोन्स होती हैं वो मिडल ईयर में प्रेजेंट होती हैं। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपका quality assurance test for parenteral solution. देखिए pyrogen test, sterility test, particulate evaluation test या ऑल। देखिए जो पेरेंट्रल सॉल्यूशंस के लिए आप पायरोजन टेस्ट भी पढ़ते हैं, स्टर्लिटी टेस्ट आता है उसमें, पर्टिकुलेट इवैल्यूएशन टेस्ट भी आता है। आंसर आपका डी हो जाएगा, ऑल सारे ही टेस्ट होते हैं। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है pentamidine is classified as an. देखिए एंटीसेप्टिक, एंटी प्रोटोजोल, एंटीसाइकोटिक या एंटी एपिलेप्टिक।
पेंटामिडीन है कौन सी क्लास में आता है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में करना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.